देव उमापति सुरगुरु वंदे जगत्कारणं वंदे पद्म।
नमस्कार, मैं हूं आपके साथ प्रीति और आप देख रहे हैं First Bihar Jharkhand. Loksabha chunav 2024 का माहौल है और इस रण क्षेत्र में कई उम्मीदवार ऐसे हैं जिनके चेहरे राजनीति में नए हैं, लेकिन पुराने चेहरे हो या फिर नए चेहरे, मानो राजनीति में एक ट्रेंड ही सेट हो गया हो कि चुनाव से पहले जब चुनाव की तारीखों का ऐलान हो जाए तब भी मंदिरों में जाकर पूजा पाठ करना है। कहीं ऐसा तो नहीं कि इस ट्रेंड के जरिए हिंदू वोटरों को लुभाने की कोशिश की जा रही है। चलिए हम आपको एक तस्वीर दिखाते हैं और ये तस्वीर जो है वो रोहिणी आचार्य की है, जो कि राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव की लाडली हैं और जिन्होंने राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव को किडनी दी थी और लालू प्रसाद यादव को जीवन दान दिया था। तो रोहिणी आचार्य जो है वो आज से चुनावी शंखनाद कर रही हैं, लेकिन उससे पहले आज रोहिणी आचार्य पूजा पाठ करती हुई नजर आई। आपको बता दें कि इससे पहले भी यानी कि कल हरिहर नाथ मंदिर में वो गई थी, जहां पर लालू प्रसाद यादव, राबड़ी देवी, misa bharti भी मौजूद थे। वहां पर सभी ने पूजा अर्चना की और इसके साथ ही अब जो तस्वीरें निकल करके सामने आई है, वहां जो रोहिणी आचार्य है वो भगवान भोले की उन्होंने पूजा की, उसके बाद जा करके साईं बाबा से भी आशीर्वाद लिया है। देखिए ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं आपके स्क्रीन पर। ये तस्वीरें साफ तौर पर आप देख सकते हैं कि किस तरह से रोहिणी आचार्य पूजा कर रही हैं। अब आपको बता दें ये भी कि राबड़ी आवास में ही मंदिर भी बनाए गए हैं, जहां पर भगवान भोले की जो तस्वीर है, मूर्ति है, वो भी रखी गई है, शिवलिंग है और इस शिवलिंग पर जो रोहिणी आचार्य है वो पूजा करती हुई नजर आ रही हैं, फूल चढ़ाती हुई नजर आ रही है। वहीं दूसरी तरफ अगर बात करें तो रोहिणी आचार्य जो है वो साईं बाबा की भी पूजा कर रही हैं, उनसे आशीर्वाद ले रही हैं। आपको ये भी बता दें कि रोहिणी आचार्य आज से चुनावी शंखनाद कर रही हैं। आज से वो चुनावी मैदान में चुनाव प्रचार करते हुए नजर आएंगी। सारण से राजद के टिकट पर चुनावी मैदान में रोहिणी आचार्य हैं और आज वो सारण में चुनाव प्रचार करेंगी, जहां पर लोगों के बीच जाएंगी, लोगों के साथ साथ राजद के कार्यकर्ताओं से भी मिलेंगी और वहां की समस्याओं के बारे में भी चर्चा करेंगी। लेकिन सबसे बड़ी बात, ये जो ट्रेंड चल गया है पूजा करने का, चुनाव के वक्त सभी नेता अक्सर मंदिरों में ही नजर आते हैं, ऐसा क्यों? आप देखते होंगे कि जब भी चुनाव आता है, चाहे भाजपा के लोग हो, कांग्रेस के नेता हो या फिर राजद के नेता, सभी के सभी मंदिरों में नजर आते हैं। साफ तौर पर ऐसा पता चलता है मानो हिंदू वोट को लुभाने की कोशिश की जा रही है। हालांकि रोहिणी आचार्य ने जिस तरह से पूजा अर्चना की है, भगवान भोले को शिवलिंग पर जिस तरह से फूल चढ़ाया है। उसके बाद साईं बाबा से उन्होंने आशीर्वाद लिया है। सबसे बड़ा सवाल, क्या सारण की जनता रोहिणी आचार्य के साथ नजर आएगी और क्या भोले बाबा और साईं बाबा की कृपा रोहिणी आचार्य पर होगी? रोहिणी आचार्य आप तस्वीरों में देख सकते हैं किस तरह से रोहिणी आचार्य पूजा पाठ करती हुई नजर आ रही हैं, शिवलिंग पर फूल चढ़ा रही है, भगवान भोले से आशीर्वाद ले रही हैं और इतना ही नहीं, साईं बाबा से भी आशीर्वाद लेते हुए नजर आ रही है। आपको एक बार फिर से बता देते हैं कि रोहिणी आचार्य आज से चुनावी शंखनाद कर रही हैं। सारण में आज चुनाव प्रचार वो करेंगी, जहां पर वो राजद के कार्यकर्ताओं से भी मुलाकात करेंगी, वहां के लोगों से भी बातचीत करेंगी। बताया जा रहा है कि रोहिणी आचार्य ने पहले ही ये अपना बयान दे दिया है कि सिंगापुर में जब हम थे तभी सबके नाक में दम करके रखते थे और अब तो बिहार की धरती पर आ गए हैं। तो जरा सोचिए, आपको बता दें कि किस तरह से रोहिणी आचार्य जब सिंगापुर में थी तो सोशल मीडिया एक्स के जरिए वो लगातार जो पक्ष के नेता है, यानी कि इस वक्त केंद्र में जिसकी सरकार है और बिहार में एनडीए की सरकार है, तो एनडीए सरकार से लेकर भाजपा के कई नेताओं पर एक्स के जरिए रोहिणी आचार्य कई बार अपने पोस्ट को शेयर कर चुकी है, जो कि भाजपा नेताओं के खिलाफ अक्सर रहते हैं, एनडीए नेताओं के खिलाफ भी वो पोस्ट रहते थे। लेकिन अब रोहिणी आचार्य चुनावी मैदान में कूद गई हैं और चुनाव सारण से लड़ रही है, सारण Loksabha सीट से चुनाव लड़ रही हैं, राजद के टिकट पर चुनाव लड़ रही हैं। लेकिन अब देखना ये होगा कि आखिर क्या वो भाजपा के जो उम्मीदवार है राजीव प्रताप रूडी, उनको टक्कर दे पाएंगी। हालांकि ये तस्वीरें एक बार फिर से हम आपको दिखा रहे हैं कि, कि किस तरह से रोहिणी आचार्य जो है वो पूजा पाठ करती हुई नजर आ रही हैं।
जगत्पते देहि मे त्रिलोकी ब्रह्मं सर्वदं भुवस्व श्री नमो नमः। देव उमापति सुरगुरु वन्दे जगत्कारणं वन्दे पद्मगभूषणं मृगधरं वन्दे पशूनां पदे वन्दे सूर्यशशाङ्कबहिनयनं वन्दे मुकुन्दप्रियं वन्दे भक्तजनाश्रयं जगद्गुरुं वन्दे शिवं शङ्करं वन्दे शिवं शङ्करं।
भगवती मैया के चढ़ा लो लाल फूल उनका भी चढ़ाना जल नहीं है ले लो और ले लो।
ॐ भूर्भुवः श्रीउमामहेश्वराभ्यां नमः। श्री पार्वती नमः। नन्दीश्वराय नमः। भूर्भुवः स्वः श्री शिवाय नमः। माता श्री।
जल नहीं ढाली। डाल दिए।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है? मतलब ये घर कैसे चलेगा? हम करेंगे क्या? और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया। अपने बिजनेस के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.